आज तक के क्रिकेट इतिहास में जो टॉप फाइव बैट्समैन हुए हैं, जिनने international cricket में सबसे ज़्यादा छक्के मारे हैं, उनके बारे में आज हम बात करेंगे। और सबसे ज़्यादा आप लोगों के लिए एक्साइटमेंट की चीज़ ये है कि नंबर वन पर जो पोजीशन पर हैं बैट्समैन, वो एक भारतीय बल्लेबाज हैं। तो आप लोग अंत तक वेट करें, क्योंकि हम जो है स्टार्ट करते हैं नंबर फाइव से। नंबर फाइव पर जो बैट्समैन है उनका नाम है मार्टिन गप्टिल। न्यूजीलैंड टीम के सलामी बल्लेबाज रहे मार्टिन गप्टिल बहुत ही धमाकेदार और आक्रामक प्रवृत्ति के बैट्समैन माने जाते हैं। इनका जो स्ट्राइक रेट रहता है वो हमेशा 120 से 150 के बीच में रहा है और टोटल इनने जो मैच खेले हैं वो है 367 मैचेस खेले हैं, जिसमें से 402 पारियों में इनने तीन सौ तिरासी छक्के मारे हैं। और अब जो हम बात करते हैं इन्हीं के हमवतन ब्रेंडन मैकुलम। ब्रेंडन मैकुलम ने तेरह शतक एक मारा था, जिसमें बहुत सबसे तेज तेरह शतक जो है उन्हीं के नाम पे है। 300 से ज़्यादा रन बनाए थे उनने और लगभग 280 के आसपास गेंदें ली थी और वहाँ पे भी इनने छक्कों की छड़ी लगा दी थी। ब्रेंडन मैकुलम के नाम है नंबर चार की पोजीशन।
398 सिक्स मारे हैं और टोटल तीन सौ अट्ठानवे सिक्स मार के।
चौथे नंबर की पोजीशन हासिल की है ब्रेंडन मैकुलम के। और जो उनके और भी आंकड़े हैं वो कुछ इस तरह से हैं। ब्रेंडन मैकुलम ने जो 14,676 रन बनाए हैं उसमें से 2,388 रन सिर्फ सिक्स से बनाए हैं। आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने जबरदस्त बल्लेबाज रहे हैं। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं नंबर तीन की। नंबर तीन पे है शाहिद अफरीदी। शाहिद अफरीदी ने उन्नीस सौ छियानवे में डेब्यू किया था श्रीलंका के खिलाफ और शाहिद अफरीदी ने जो है चार सौ छिहत्तर छक्के मारे हैं आज तक अपने इंटरनेशनल कैरियर में और अब तो वो रिटायर हो गए हैं। लेकिन आपको याद होगा शाहिद अफरीदी के नाम पे एक रिकॉर्ड था जो सालों साल चला है, लगभग दसियों साल तक वो रिकॉर्ड रहा है। वो है सबसे कम गेंद गेंदों पर 50 रन मारना और सबसे कम गेंदों में 100 रन मारना। शाहिद अफरीदी ने 17 गेंदों में पचासा मारा हुआ था, 50 मारी हुई है, साथ में 37 गेंदों पे शतक भी मारा है। आगे अब बात हम जो करने जा रहे हैं, जिस बैट्समैन की बात करने जा रहे हैं, नंबर दो पोजीशन जिसने हासिल की है, वो किसी पहचान की मोहताज नहीं रखते हैं, क्योंकि उनको कहा जाता है यूनिवर्सल बॉस। हम बात कर रहे हैं वेस्ट इंडीज के धाकड़ बल्लेबाज क्रिस गेल की। क्रिस गेल इतने ज़बरदस्त बल्लेबाज हैं कि उनने तो बस अपने कई स्टेटमेंट में कहा कि मेरे को दौड़ के रन लेना, सिंगल डबल लेने का सोचता भी नहीं हूँ, क्योंकि मेरे को सिर्फ छक्का मारना ही पसंद है। और क्रिस गेल जो है 553 सिक्स मार के नंबर दो पोजीशन उनने हासिल की है। क्रिस गेल की आपको एक पारी याद होगी, इनने आरसीबी की तरफ से खेलते हुए पुणे सुपर वॉरियर्स एक आईपीएल टीम होती थी सुब्रत राय की, उनके खिलाफ 175 रन की एक धमाकेदार पारी खेली थी जिसमें लगभग 14 छक्के मारे थे। क्रिस गेल ने चार सौ तिरासी मैचेस खेले हैं जिसमें से पाँच सौ तिरपन छक्के मारे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं नंबर वन पोजीशन में, और आपको जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि एक भारतीय बल्लेबाज है जिसने ये पोजीशन हासिल कर ली है, और वो भारतीय बल्लेबाज जो इस समय भारत टीम के कप्तान भी हैं, जिनका उपनाम है हिटमैन, और international cricket में ओडीआई में तीन डबल सेंचुरी मारने वाले एकमात्र दुनिया के बल्लेबाज हैं Rohit Sharma. Rohit Sharma जो बड़ी सादगी से छक्के मारते हैं। Rohit Sharma एक ऐसे बल्लेबाज है जो फ्रंट फुट पे सिक्स मारने के लिए फेमस है। फ्रंट फुट में पुल पर सिक्स मारने के लिए, पुल ऐसा शॉट होता है जो बैक फुट पे खेला जाता है, पर Rohit Sharma का जो फ्रंट फुट पुल होता है वो बड़ा धमाकेदार शॉट है और वो बड़ा ही सहजता से ये छक्के मारते हैं। Rohit Sharma ने अब तक 590 सिक्स मार चुके हैं और रिसेंट में ही अफगानिस्तान के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मैच में उनने 121 रन की धमाकेदार पारी खेली। उसके बाद वो मैच सुपर ओवर में गया और दो सुपर ओवर हुए, उस पर भी Rohit Sharma ने छक्के मारे हैं। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Rohit Sharma को सिक्स मारना कितना ज़्यादा पसंद है और इतने क्लासिकल बैट्समैन होने के बाद भी ये इतने लंबे लंबे छक्के मारते हैं कि जब दर्शक जाते हैं मैदान में देखने तो वो इंतजार करते हैं Rohit Sharma कब आएंगे और कब छक्के लगाएंगे। Rohit Sharma का जो आपको हमने बताया 590 छक्के मारे हैं और उसका जो रिकॉर्ड अभी ने रिसेंट में जो वर्ल्ड कप हुआ भारत में 2023 में अफगानिस्तान के ही खिलाफ Rohit Sharma ने तीन छक्के मारते ही क्रिस गेल के रिकॉर्ड को तोड़ा और नंबर वन बैट्समैन बने सिक्स मारने के मामले में। Rohit Sharma की आपको कौन सी पारी याद है, Rohit Sharma आपको कैसे लगते हैं, आप लोग ज़रूर जानकारी दें और हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा है, ये जानकारी, ये आंकड़े आपको कैसे लगे, इसके बारे में आप ज़रूर हमको बताएं। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा जो चैनल है इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें।